नमस्कार साथियों, आपका अपने one Hindi dot com YouTube channel पर स्वागत है। मैं हूं दीपिका मिश्रा और मैं आज आपको बताने वाली हूं Summer Vacation के बारे में, यानी कि गर्मियों की छुट्टियों के बारे में। जी हाँ, Summer Vacation का नाम सुनते ही हर बच्चे के चेहरे पर मुस्कान झलक आती है और बच्चे गर्मियों की छुट्टियों का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि कहीं ना कहीं घूमने जाएंगे ही, चाहे फिर वो नाना नानी का ही घर क्यों ना हो, दादा दादी, मौसी के यहाँ या कभी बुआ के यहाँ या फिर कहीं हिल स्टेशन। लेकिन अब ऐसा कहाँ होता है। बच्चे के Summer Vacation के लिए उन्हें बहुत सारा होमवर्क दे दिया जाता है और वे अपना पूरा समय होमवर्क करने में लगा देते हैं। वैसे Summer Vacation पर जाना किसको अच्छा नहीं लगता। Summer Vacation पर जाने के लिए तो बच्चे कई महीने पहले से प्लान करना शुरू कर देते हैं। वहीं दूसरी तरफ पेरेंट्स भी बच्चों को लालच देते हैं कि अगर एग्जाम में अच्छे मार्क्स आए तभी तुम्हें घुमाने ले जाया जाएगा, और बच्चे लालच में आ जाते हैं और अच्छे से पढ़ाई करते हैं और बाद में Summer Vacation पर उन्हें ले जाया जाता है। हर स्कूल में लगभग 45 डेज का Summer Vacation होता है। कुछ बच्चे इन गर्मियों की छुट्टियों का सदुपयोग करते हैं, जैसे समर कैंप ज्वाइन करना। समर कैंप में बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं। इसका उद्देश्य है कि बच्चे पूरा साल भर केवल पढ़ाई में ही जुटे रहते हैं, उन्हें उनकी पसंद की फील्ड में क्षमता वृद्धि करने का समय नहीं मिल पाता है, इसलिए वे समर कैंप ज्वाइन करते हैं। इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे स्विमिंग सीखना, डांसिंग करना, singing, drawing, craft work, waste material से चीज़ें बनाना, इंग्लिश स्पीकिंग सीखना, कंप्यूटर कोर्स और योगा सीखना। वैसे गर्मियों की छुट्टियों का उद्देश्य यह है कि बच्चा पूरे साल भर पढ़ाई करके थक जाता है, तो उसे कुछ दिनों का रेस्ट दिया जाए, और इन दिनों गर्मी भी बहुत होती है, जिसमें वह अन्य एक्टिविटीज़ को सीखे और अपनी कुशलताओं को बढ़ाए, जिससे उनकी क्षमता वृद्धि भी होगी और उनका मनोबल भी बढ़ेगा। वाकई में Summer Vacation बच्चों के लिए एक सुखद क्षण है। रिलेटिव्स के यहाँ छुट्टी बिताने से लेकर समर कैंप की एक्टिविटीज़ करते करते Summer Vacation कब पूरा हो जाता है पता ही नहीं चलता, और हर बार की तरह Summer Vacation बच्चों के लिए यादगार बन जाता है और कुछ इस तरीके से Summer Vacation बीतता है। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। देखने के लिए धन्यवाद।